नमस्कार साथियों, गौरव ज्ञान धारा में आपका स्वागत है। एक इतने बड़े इवेंट के बाद अपनी वापस मुलाकात हो रही है और दुगने जोश, दुगनी ऊर्जा के साथ में फिर से अपन जुट रहे हैं। आप लोगों का इतना सहयोग, इतना प्रेम देखने को मिला, अवार्ड के लिए इतनी सारी शुभकामनाएं, बधाइयां आई। मैं वास्तव में इन चीजों की कभी कल्पना नहीं की थी। बहुत सारी चीजें, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद और मतलब इस नाचीज पे इतना प्रेम दिखाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मतलब मेरे पास भी शब्द खत्म हो गए। आप कहते हो ना कि सर हमारे पास शब्द खत्म हो गए, मेरे पास भी खत्म हो गए। अब इसके लिए बहुत सारे मतलब इस इवेंट के पूरे मैंने बहुत सारी क्लिपिंग वगैरह ली है, उसको मैं बाद में समय मिलने पर एडिट करवा के डलवा दूंगा। बहुत सारे स्टूडेंट देखना चाहते हैं, देख लेना आप जैसे हैं, ठीक है। तो एक बार वापस मैं आपको सभी को धन्यवाद देना चाहता हूं। अब अपन क्लासेस पे आते हैं कि क्लासेस अपनी काफी समय से नहीं आई। स्कूल व्याख्याता के अंदर अपन इंडियन हिस्ट्री पूरी कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। और नेक्स्ट लेवल की मतलब बहुत अच्छे लेवल की पढ़ी अपन ने, नोट्स मेकिंग पैटर्न पे उसको याद भी किया सब कुछ, ठीक है। अब यहां से कंटिन्यू रहना, ये क्लासेस यानी कि अब राजस्थान इतिहास की क्लासेस शुरू हो रही है जो आपके स्कूल व्याख्याता के अंदर है और सेकंड ग्रेड में सेम टू सेम है दोनों के अंदर, ठीक है। हर एग्जाम में चाहे कांस्टेबल वगैरह कुछ भी दोगे आप, उनमें ये सारे टॉपिक में से सवाल बहुत सारे बनने हैं। मैं आपको याद करवा दूंगा, आपको इसी क्लास से और अनुमान लग जाएगा। मैं नए और भी स्किल्स डेवलप के साथ में अपन बहुत नए पैटर्न के साथ में और भी पढ़ेंगे। नोट्स मेकिंग पैटर्न निश्चित रूप से रहने वाला है, आप लोगों को पीडीएफ मिलेगी और नोट्स मेकिंग पैटर्न पे निश्चित रूप से अपन पढ़ेंगे, लेकिन याद करने के लिए और भी एफर्ट्स लगाएं। तो सेकंड ग्रेड की जो तैयारी करना चाहेंगे जीके, उनके लिए भी ये वापस बहुत बेहतर बेहतर क्लासेस होगी, स्कूल व्याख्याता के लिए भी। जब मैं चाहता तो यही क्लास मेरे चैनल पे दो बार मैं पढ़ा चुका हूं अलग अलग तरीके से। मैं चाहता तो कह देता कि इसी को देख लो, लेकिन चूंकि जैसे आप कोई पेड कोर्स ज्वाइन करते तो उसमें भी नई क्लासेस होती है और नए एफर्ट के साथ में दी जाती है। अपनी भी क्लासेस जब कोर्स चल रहा है भाई, फर्क सिर्फ इतना है कि वो पेड होता है, ये अनपेड है, बाकी क्वालिटी आपको यहाँ पे और बेटर देखने को मिलेगी। इसलिए मैं फ्रेश क्लासेस ले रहा हूं और आप लोगों को भी कहूंगा कि नियमित रहना, बहुत ज्यादा फायदा होगा और बहुत सारे नए एफर्ट्स के साथ में अपन पढ़ेंगे, ठीक है। अब ये बकेती बहुत हो गई, अब चलते हैं अपन मेन क्लासेस की तरफ। आज पढ़ने जा रहे हैं राजस्थान की सभ्यता के अंदर आपके चार सभ्यताएं हैं इस सिलेबस के अंदर, जिसमें से अपन पहली पढ़ रहे हैं आज कालीबंगा। और मैं आपको विश्वास के साथ कह सकता हूं कि सिर्फ पढ़ नहीं रहे, याद कर रहे हैं। इसके बाद में ये जो लाइन लिखी है ना कि अब इसे भूल कर बताइए जरा, इस क्लास के बाद में आप खुद डिसाइड कर देना कि क्या वास्तव में भूली जा सकती है, ठीक है। चलिए अब बातें तो बहुत होगी, अब उसको बताना भी तो पड़ेगा कि हाँ वास्तव में क्या चीज है कि भूली जा सकती है या नहीं। कालीबंगा के अंदर मुख्यतः जो चीजें पूछी जाती है उसको याद करने का एक बहुत इंटरेस्टिंग तरीका है। उस तरीके को आप ऐसे याद रखें, आप है ना गिनती लिख दें और गिनती लिखें दो तीन चार पांच छह सात, आठ तक, आठ तक आपने गिनती लिख दी। अब अब क्या गुरुजी ये गिनती लिखने का क्या औचित्य, आप जीके से गणित पे आ गए? नहीं, दो से आठ तक गिनती तो आप लिख सकते हो। अपन स्पेशली कालीबंगा को पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब कालीबंगा अपन पढ़ रहे हैं तो गिनती लिखिए। अब गिनती से क्या क्या चीजें निकलती है उसको देखो। दो जहां लिखा है वहां पे आपको ध्यान रखना है कि एक तो दोहरी रक्षा प्राचीर, ठीक है, दोहरी रक्षा प्राचीर, और ये प्रश्न रीट साइंस वालों का जो पेपर हुआ था ना उसके अंदर ये दोहरी रक्षा प्राचीर वाला प्रश्न बन चुका है। एक तो ये याद रखोगे इससे, और एक याद रखोगे कि दो अनाजों को उगाने की, दो अनाज उगाने के साक्ष्य, ठीक है। ये याद रखने के लिए मैं नोट्स मेकिंग पे दूंगा आपको, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ये याद रखोगे। अच्छा, तीन से क्या याद रखोगे कि तीसरी राजधानी कहा, तीसरी राजधानी कहा, दशरथ शर्मा ने कहा है। हड़प्पा सभ्यता जो थी ना उसकी तीसरी राजधानी कहा है कालीबंगा को, ठीक है। अब स्टुअर्ट पिगट वाली थ्योरी आप साइड में रखना, क्योंकि स्टुअर्ट पिगट मोहनजोदड़ो और हड़प्पा को जुड़वा राजधानी कह चुके थे। ये आयोग में बन चुका है दशरथ शर्मा, और ये कई बार पूछा है और इसको माना है, ठीक है। और दशरथ शर्मा कैसे याद रखोगे? अब तीसरी राजधानी के लिए और भी ऑप्शन आएंगे आपके, अब याद कैसे रखोगे? याद रखने का तरीका यह है कि जय श्री राम बोल देना। कि जय श्री राम से क्या मतलब? कि जय श्री राम बोलने से आपको यह याद आएगा कि राम जी के पिताजी जो थे दशरथ जी, उनके तीन रानियां थी, तो इसलिए दशरथ शर्मा ने तीसरी राजधानी कहा है, ठीक है, दशरथ शर्मा ने तीसरी राजधानी। अच्छा, चार से क्या आएगा? चार से चार पैरों वाले चार जानवर याद रखने हैं आपको। चार से चार पैरों वाले चार जानवर क्या याद रखोगे? एक तो याद रखोगे हाथी, एक याद रखोगे ऊंट, ठीक है, एक याद रखोगे कुत्ता, और एक याद रखोगे बैल। अब हाथी दांत की कंघी मिली है यहां से, ठीक है, हाथी दांत की कंघी मिली है, ऊंट की अस्थियां मिली है यहां से, मिट्टी का कुत्ता और मिट्टी की वृषभ मूर्ति मिली है, वृषभ यानी बैल। तो चार पैर वाले चार जानवर याद रखने हैं आपको चार नंबर से, ठीक है, चार से। पांच से क्या याद रखना है? पांच से आपको याद रखना है कि पांच स्तर मिले हैं खुदाई के। कितने स्तर मिले? पांच स्तर मिले खुदाई के, और ये भी प्रश्न बन चुका। अच्छा, इसमें से देखो ये प्रश्न बन चुका, ये बन चुका, ये सारे प्रश्न बन चुके हैं। अब याद रखना और कंफ्यूजन से बचना, उसका ये बेहतर तरीका है। मैं कह रहा हूं आपको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपने ध्यान से सुन लिया है ना, देख लिया है, मजा और आएगा कि एक्साइटमेंट, अब आगे क्या होगा, वेब सीरीज में आगे क्या होता है, ऐसी एक्साइटमेंट रहती है ना। यहां पे भी अब छह से क्या बताएंगे सर, मैं दावे के साथ कह सकता हूं आप कैमरे के उस तरफ जो है उन्हें ये बिल्कुल अब लगेगा कि अब छह पे क्या आने वाला है। भाई पांच तक तो मजा आया, तो छह पे, छह पे तो अपन खोपड़ी में छेद कर देंगे, ठीक है ना, यानी खोपड़ी में छेद ही करने हैं और छह छेद करने हैं, बिल्कुल छह छेद कहां? खोपड़ी में, ठीक है। ये छह छेद खोपड़ी में मिले, बच्चे की खोपड़ी में छह छेद मिले हैं, यानी कि इसको बोलते हैं हाइड्रोस्पोलिस। शल्य चिकित्सा, शल्य चिकित्सा के प्रमाण मिले कहां से? कालीबंगा से, और छह छेद कर देने हैं खोपड़ी के अंदर, ठीक है। <laughs> कुमार गौरव सर से मिलके आया था और वो खोपड़ी के अंदर छेद करवाते रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये, अच्छा सात से क्या करें फिर? देखो सात में एक तो क्या होता है, सात फेरों के सातों वचन। अच्छा फेरे लेने के लिए अग्नि जलानी पड़ती है। अच्छा अग्नि हथेली में जले कौन? अग्नि जली हवन कुंड में। तो सात आयताकार हवन कुंड मिले हैं। क्या मिले हैं? सात आयताकार हवन कुंड। अच्छा मतलब क्लास पसंद आ ही रही है तो अब इसको और कैसे आगे बढ़ेगी वो आप लोगों की जिम्मेदारी है। क्योंकि देखो कार्निवल से जैसे मैं यहाँ घर पे आया ना, तो घर पे एक अलग ही सुकून मिलता है। ये स्टूडियो, इसमें कॉन्फिडेंस लेवल बहुत मेरा बढ़ता है, और आप लोगों के कमेंट आते हैं तो ऐसे लगता है कि वास्तव में ये है अपने घर वाले, ये है अपने परिवार वाले। तो अब आप लोगों की जिम्मेदारी आप समझते हो। अच्छा तो अब आठ के ठाट में क्या करें? आठ के ठाट में ये करना है, यदि आप एच लिखोगे, ठीक है, मैंने एक बार रीजनिंग की, मतलब पहले सात आठ साल पहले की बात है कि रीजनिंग की भी तैयारी की थी, तो ये शॉर्ट ट्रिक बताई थी कि आठ में बस ये ऐसे कर देना, एच के अंदर तो क्या हो जाएगा आठ, ठीक है। एच लिखते हैं ना, एच में तो ये ऐसे आठ बन जाता है, ठीक है। अब देखो A B C D E F G H, H आता भी आठवें नंबर पे है, तो एच आता आठवें नंबर पे है, तो यहां से, यहां से क्या एच आठवें पे आता है, यहां से ध्यान रखना है कि ये हनुमानगढ़ में है। ये कहां है? हनुमानगढ़ के अंदर है। अब बताओ मजा आया कि नहीं आया? ये इस पे कमेंट आपके आने चाहिए कि वास्तव में आया या नहीं। और ये ये भी चीज आपको बताएगी कि पुरानी क्लासेस यदि देखी हुई है तो भी नई क्लासेस के अंदर कुछ नयापन जरूर मिलेगा आपको। चाहे मैं एक ही टॉपिक को दस बार पढ़ाऊं, आपको हर क्लास के अंदर नयापन देखने को मिलेगा। ये जितनी चीजें मैंने लिखी है यहां पे मानकर चले हर लाइन से प्रश्न बने हुए हैं। और ऐसे कैसे ये पांच स्तर वाला प्रश्न अभी बना, ये सारे प्रश्न बने, और यहां से आप मानकर चलो कि प्रश्न निश्चित रूप से मिलते ही मिलते हैं, ठीक है। चलिए ये हो गया, अब बढ़ते हैं अपन और आगे, ठीक है। अब देखो कालीबंगा अंदर नाम ही क्या है, कालीबंगा के अंदर नाम ही, यहां से ले लेता हूं मैं एरो, है ना, बाहर से। यदि नाम की ही बात करें तो काले रंग की चूड़ियां, इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? काली बंगा, बंगा यानी बंगड़ी हुआ ना, बंगड़ी, मारवाड़ी में बोले करे बंगड़ी, बंगा, तो काले रंग की चूड़ियां, ठीक है, ये हो गया। अब देखो यहां पे काले से मतलब पता चलता है, यदि आपने देखा हो तो मैं काले शर्ट में पढ़ा रहा हूं अभी, और यहां पे मैं ये कहना चाहूंगा कि राजस्थान का काला सोना कहा जाता है अफीम को, ठीक है, अफीम वैसे कोयला कहा जाता है भारत के लेवल पे देखे तो, लेकिन राजस्थान का काला सोना कहा जाता है अफीम। अफीम यानी अमल, ठीक है, अमल है, अफीम है, डोडा है, ये सब एक ही इसी अफीम से ही बनते हैं, तो अमल को कहा जाता है। तो इससे अपन को क्या याद रखना है, काला होता है अमल, इससे याद रखना है कि इसकी खोज जो की वो अमलानंद घोष ने की। किसने की? अमलानंद घोष ने की उन्नीस सौ बावन के अंदर, ठीक। यहां पे यहां तक याद हो गया, क्लियर, अमलानंद घोष ने की है। फिर बीवी लाल और बीके थापर, दो मैन तो याद रखने ही है। बीवी लाल और बीके थापर ने उत्खनन किया है। जेपी जोशी और एमडी खरे भी पूछे जा चुके हैं। और कालीबंगा ऐसा टॉपिक एग्जामिनर के हत्थे चढ़ा है कि अंदर से पता नहीं कहां कहां से खोद खोद के नाम निकालता है एग्जामिनर। अब इसके अंदर यदि टीममेट्स देखें तो बहुत सारे हैं, कितनों के याद रखोगे, इतने याद, इतने उलझना भी नहीं चाहिए क्योंकि इतने याद रहते भी नहीं है, ठीक है। ये बीबी लाल, बीके थापर, एमडी खरे, जेपी जोशी, जितने मुझे याद है इतने याद है, तो इतने में काम निकल जाएगा। इससे ज्यादा गहराई में पूछेंगे ना तो नेट डिग्री धारी जो होंगे ना उनको भी एक बार याद नहीं आता है, ये हकीकत है, ठीक है ना। तो वहां पे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। चलिए ये बात हो गई है ना। अब यहां पे ये ध्यान रखेंगे आप कि कालीबंगा के अंदर एक ब भी आया है, इस ब से आपको ये याद रखना है कि यहां पे बेलनाकार मुहरें मिली है, बेलनाकार मुहरें मिली है। अच्छा, बेलनाकार मुहरें और एक चीज और साथ में कंफ्यूज करती है, बेलनाकार तो मुहरें हैं और अलंकृत ईंटें हैं, अलंकृत ईंटें हैं, ठीक है। अच्छा, ईंटों से मुझे याद आया कि यहां पे कच्ची ईंटें मिली है। क्या मिली है? कच्ची ईंटें, कच्ची ईंटों के साक्ष्य मिले हैं। अब कच्ची ईंटों से भी ध्यान ऐसे याद आ रहा है, मुझे याद आ रहा है तो आपको भी आएगा, ऐसे याद आ रहा है कच्ची ईंटों से कि मान लो कोई भूकंप आ जाए तो सबसे ज्यादा नुकसान तो कच्ची ईंटों वाले को होगा। तो यहां पे सबसे पहली बार भूकंप के साक्ष्य, विश्व में सबसे पहली बार भूकंप के साक्ष्य मिले, भूकंप के साक्ष्य मिले हैं। अच्छा, ईंटें हैं तो ईंटों के, कच्ची ईंटों के घर हैं भाई, अगर पैसे वाले होते, ठीक है, पैसे वाले होते तो पक्की ईंटें लगवाते, पक्की ईंटें क्या प्लास्टर करवाते, ठीक है, प्लास्टर क्या और भी पुट्टी उट्टी सब कराते, ठीक है, लेकिन कच्ची ईंटें थी, यानी कि ये गरीब थे, है ना। तो इसे कहा जाता है दीनहीन बस्ती। क्या कहा जाता है? दीनहीन बस्ती कहा जाता है, ठीक, ये भी ध्यान रखेंगे। इतनी सारी चीजें साथ साथ में आ रही है। यहां पे एक पल्ली का दरवाजा मिला है, क्या मिला है? एक पल्ली का दरवाजा। हमें एक पल्ली के है भाई, दिमाग में आता है भाई, एक तो वह दो फड़का, दो दरवाजे खोल के एंटर होते हैं। एक होते हैं एक, जैसे मेरे भी यहाँ पे स्टूडियो में एक दरवाजा लगा हुआ है, ठीक है, तो एक दरवाजा खोलते हैं, वो एक पल्ली का दरवाजा है, ठीक है। अब वैसे ये ये सभ्यता जो है ना, यहां से ध्यान रखना, ये कांस्य युगीन थी, ये कांस्य युगीन सभ्यता, यानी हड़प्पा सभ्यता जितनी भी थी, हड़प्पा सभ्यता जो है वो कांस्य युगीन सभ्यता है, ठीक है। अब हड़प्पा सभ्यता के अंदर बहुत सारी है, जैसे मोहनजोदड़ो है, हड़प्पा है, कोटदीजी, सूरकोटदा, बहुत सारी है। ये सारी कांस्य युगीन है, आदि ऐतिहासिक है, ठीक है। तो कांस्य युगीन है ना, तो यहाँ पे क्या है कि अब कांस्य युगीन सभ्यता हड़प्पा की सारी देखेंगे अपन, तो उसमें यह भी ध्यान रहेगा कि यदि हड़प्पा की सारी सभ्यताओं में अपन देखते हैं तो अपने राजस्थान में यानी कि अपने घर की सभ्यता कितनी है, कौन सी है, एक कालीबंगा, ठीक है। अपने घर की कैसी है, अपना घर राजस्थान, अपने राजस्थान की घर की एक सभ्यता है, अपने घर की, ठीक है, घर की मैं कह रहा हूं, अपने घर की। तो फिर आपको याद रखना है कि ये घग्गर नदी के किनारे है, घर यानी घग्गर, ठीक है, और प्राचीन सरस्वती भी इसे कहा जाता था। तो ये नदी भी आपको याद हो गई साथ ही साथ। इतनी सारी चीजें, ऐसे लग रहा है जैसे पढ़ ही नहीं रहे हैं, ये तो कोई फिल्म चल रही है, ठीक। और साथ साथ में क्या है, सारी चीजें याद होती गई बस। अब एक्स्ट्रा फैक्ट जितने हैं और नोट्स मेकिंग पैटर्न में आपको दे दूंगा, ये जितने भी दिए ना अभी, वो सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं सारे। अच्छा, ये कालीबंगा शब्द पूछे तो वैसे तो ये दोनों मिलते हैं, देखो सिंधी भाषा भी मिलती है, सिंधी भाषा का शब्द है ये, ठीक है, लेकिन ये सिंधी और पंजाबी भी माना जाता है, तो दोनों ध्यान में रखने आपको, और दोनों ऑथेंटिक बुक्स के अंदर मिलेंगे आपको, सिंधी या पंजाबी। इसका मतलब होता है काले रंग की चूड़ियां, ठीक है। अब चलते हैं अपन नोट्स मेकिंग पैटर्न पे। अब यही चीजें जो है, अब आपको भाई ऑफलाइन यदि आप बैठे होते तो मैं पढ़ाने के बाद मैं आपको नोट्स लिखवाता भी, मैं चलता हूं साथ साथ पूरा कॉम्बिनेशन लेके। आप लोगों से बहुत ज्यादा हमें सोचना पड़ता है कि सामने जो विद्यार्थी है उनको हित कैसे होगा। भाई वो इतना विश्वास करके पेड कोर्स कहीं नहीं ले रहे हैं और यहां से तैयारी कर रहे हैं, तो हमारी जिम्मेदारी है कि उनका हित कैसे होगा। इसलिए मैं नोट्स मेकिंग पैटर्न पे पढ़ाता हूँ। ये चीज मैं डायरेक्ट भी पढ़ा सकता हूँ ना, नोट्स बनाने में जब मैं चार स्लाइड बनाने में चार घंटे लगाऊं, चार घंटे पढ़ के मैं फुल परफॉर्मेंस दे सकता हूँ। तो ये चीजें तो है, मेरे जो जीजीडीएंस भाई बहन है बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं और बहुत सारा प्रेम है उनका। चलिए अब बढ़ा आगे, पीडीएफ आपको मिल जाएगी, चिंता करने की बिल्कुल ही आवश्यकता नहीं है।
कालीबंगा जो है सिंधी भाषा का शब्द है। अब देखो आपको इतना आसान लगेगा, इतनी सारी चीजें आप ऐसे समझ लिए ना, अब इतना आसान लगेगा कि गुरुजी वास्तव में मजा आ गया, याद हो गया, ठीक। और याद होगा तो कमेंट जरूर करना और शेयर भी। सिंधी भाषा का शब्द है, पंजाबी भी आपको लिखा हुआ मिले तो ध्यान रखना है, ठीक है। और यदि दोनों के गुरुजी दोनों मिल जाए तो फिर डाउटफुल हो गया, तो ऐसे प्रश्न न तो फायदा पहुंचाते हैं और न नुकसान पहुंचाते हैं, तो फिर जब ऐसे ही प्रश्न उनकी चिंता की क्यों जाए, ठीक है। शाब्दिक अर्थ क्या होता है? काले रंग की, आगे भी बता चुका, चूड़िया। अच्छा रिकॉर्ड तो गया भैया, हाँ ठीक। खोज अमलानंद घोष अमल से अपन ने याद कर लिया, उन्नीस सौ बावन खोज है, ठीक है। बीवी लाल, ब्रजवासी लाल, बीके थापर, बालकृष्ण थापर, उन्नीस सौ इकसठ बासठ के अंदर उत्खनन मुख्य रूप से हुआ है। अच्छा साथ में यदि नाम लिखना चाहो तो ये भी लिख लेना, जेपी जोशी का संबंध किससे रहा ये भी पूछ लेते हैं, ठीक है। राजस्थान की कौन सी सभ्यता से, जेपी जोशी भी लिख लेना और एमडी खरे भी लिख लेना, ठीक। कहीं भी अपन कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे चीज के साथ में, है ना। नदी घग्गर या प्राचीन सरस्वती, कहां समस्या है? दशरथ शर्मा, राम जी के पिताजी, जय श्री राम बोलना, आपको तीसरी राजधानी याद आ जाएगी। दशरथ शर्मा ने कहा कि ये हड़प्पा की तीसरी राजधानी है। हड़प्पा सभ्यता जो थी, सिंधु घाटी सभ्यता जो थी, उसकी ये तीसरी राजधानी कौन सी? कालीबंगा। तो यहां से ये याद रखना है कि हड़प्पा की तीसरी राजधानी कहाँ है। यहां सर्वप्रथम विश्व में सबसे पहले भूकंप के साक्ष्य यदि कहीं मिले हैं तो कालीबंगा में मिले। इसे दीनहीन या गरीब बस्ती कहा जाता है, जिसको जिसका पता कैसे लगाए? अब जैसे आरएस का इंटरव्यू देते हो आप या कोई भी इंटरव्यू फेस करते हो, वहां पे ये चीजें पूछी जाती है। आपने याद तो कर लिया ये दीनहीन बस्ती है, वहां ये पूछी जाती है कि कैसे पता कि दीनहीन बस्ती है, क्या आपने देखा उस समय? नहीं। पता ऐसे चलता है कि जहां जिस बस्ती में कच्ची ईंटों का प्रयोग किया जा रहा है, यानी कि वो इतने सक्षम नहीं थे कि पक्की ईंटों का प्रयोग करते या और भी दूसरी सामान का प्रयोग करते, तो वहां से ये पता चलता है कि ये दीनहीन बस्ती थी, इनके पास ये इतने समृद्ध नहीं थे। ये चीजें होती है अपना सोचने का तरीका। यहां से मस्तिष्क शोध, ठीक है, जिसे कहा जाता है, ये भी शब्द आ सकता है, हाइड्रोस्पोलिस, हाइड्रोस्पोलिस, जो खोपड़ी में छह छेद करने हैं ना, खोपड़ी में जो छह छेद करने हैं वो ये वाली है, शल्य चिकित्सा के प्रमाण मिले हैं, ठीक है। दो फसलों के एक साथ उगाने के प्रमाण मिले, संभवतः ये गेहूं और जौ हुए होंगे क्योंकि यहाँ पे कुछ दाने मिले हैं। तो यदि पूछ ले तो ये भी ध्यान रखें कि संभवतः ये गेहूं और जौ हुए होंगे। लकड़ी की नालियां मोस्ट इंपॉर्टेंट, लकड़ी की नालियों के अवशेष मिले हैं यहां से, ठीक है। चिरायु कब्रें, अच्छा चिरायु कब्रें कैसी होती है, जो अंडाकार कब्रें होती है ना वो चिरायु कब्रें कहलाती है। जैसे कि यहाँ पे इस फोटो में तो नहीं है, शायद अगले में मैंने शामिल किया है, उसमें मैं आपको कब्र का फोटो बताऊंगा, तो वो चिरायु कब्र भी आपको उसके अंदर पता चलेगा कि चिरायु कब्र पूछे ना तो आपको कालीबंगा जाना है, ठीक है। ठीक, ये कालीबंगा के ही फोटो है और वहां पे एक संग्रहालय भी है, तो वहां पे जाके भी अपन देख सकते हैं। और कभी मैं गया तो आपको पता ही है कि मैं वीडियो बनाकर आपको बता ही दूंगा, ठीक है। ये देखो, ये चिरायु कब्र है। यहाँ पे यदि देखोगे आप तो ये अंडाकार कब्र है, है कि नहीं, अंडाकार कब्र है। देखो साथ में जो है खाने पीने की सामग्री के साथ में दफनाया जाता था इनको, और उत्तर दिशा में शव का मुंह किया, सिर किया जाता था। बहुत सारी चीजें, कलश समाधान, कलश समाधान के भी साक्ष्य यहां से मिले हैं, ठीक है। तो यहां पे ये भी ध्यान रखना है। यहां से अलंकृत ईंटें मिली है और ईंटों के चबूतरे भी मिले हैं, ये भी ध्यान रखना है। आयताकार हवन कुंड मिले हैं सात, ठीक है। सामूहिक तंदूर भी मिले हैं, यहाँ पे एक और लिख लेना साथ में, सामूहिक तंदूर ये भी मिले हैं। हाथी दांत की कंघी मिली है, चार पैरों वाले चार जानवर आपको कहा था, हाथी दांत की कंघी मिली है। अच्छा, मैंने यहां पे रेड के अंदर लिया है एक लाइन को कि मंदिरों के साक्ष्य नहीं मिले हैं। क्यों? क्योंकि देखो स्वास्तिक मिला है तो कई विद्यार्थी ये सोच लेते हैं कि मंदिर भी मिले होंगे। एक तो मंदिरों के साक्ष्य नहीं मिले, एक मातृ देवी की मूर्ति नहीं मिली है, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता मातृ सत्तात्मक थी। फिर वैदिक काल आता है, वो पितृ सत्तात्मक होता है, जो मातृ सत्ता में विश्वास करते थे, ठीक है ना। जब तो पृथ्वी देवी की और इनकी पूजा की जाती थी, लेकिन यहां से न तो मातृ दे, देवी की मूर्ति मिली है और न ही यहां से मंदिरों के अवशेष मिले हैं। विशेष रूप से ध्यान रखना, नहीं वाला, ठीक है। बेलनाकार मुहरें मिली है, युगल समाधियां मिली है, कलश समाधान मिले हैं, स्वास्तिक का चिन्ह मिला है, ऊंट की अस्थियों के अवशेष मिले हैं, ठीक है, ये भी यहां से मिले हैं। एक ये कैसी थी, कांस्य युगीन सभ्यता थी, क्योंकि हड़प्पा कालीन थी तो कांस्य युगीन है। इसके दक्षिण पूर्व दिशा में, अच्छा बहुत लेवल का जब प्रश्न बनाते हैं तब ये दिशाएं पूछी जाती है, तो इसके दक्षिण पूर्व दिशा में जुता हुआ खेत मिला है, ठीक है। और यहाँ की सड़कें कैसी थी, समकोण पे काटती हुई सड़कें थी, ये ऐसे समकोण पे काटती हुई सड़कें थी, मतलब वेल प्लान्ड ये सिटीज जो थी ना, ये नगरीय सभ्यता थी ये सारी हड़प्पा वाली, तो वेल प्लान्ड थी एकदम। ऑक्सफोर्ड सर्किल कहते थे जहां पे ये ग्रिड बनाती थी, काटती थी एक दूसरे को, बहुत सारी इनके इनकी विशेषता रही है कि इनके दरवाजे जो होते थे ना मुख्य सड़क पे नहीं खुलते थे। इससे ये पता चलता है कि स्वास्थ्य के प्रति बहुत मतलब जागरूक थे। भाई गाड़ियां चलती है तो मतलब मिट्टी उड़ती है वहां से, ठीक है, सड़कों से, मेन सड़क पे होगी, गाड़ियां चलती है, मिट्टी उड़ेगी, अस्थमा होगा, बहुत सारी बीमारियां दूसरी होगी।
इनका मेन दरवाजा तो पीछे खुलता था और यहाँ पे मेन सड़क होती थी, वहां पे छोटा दरवाजा दिया करते थे, मुख्य दरवाजा पीछे गली में खुलता। जागरूक बड़े थे। अच्छा, नालियां भी है ना ढकी हुई बनाते थे, फिर नालियों की निकासी में एक बड़ा एक कुआं टाइप होता था, उसके अंदर वो पानी जाता था। यदि अपन इन सभ्यताओं को पढ़ते हैं बहुत कुछ चीजें सीखने को मिलती है। यहां से दोहरी रक्षा प्राचीर मिली है और ये इंपॉर्टेंट प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बन चुका है पहले। मिट्टी से बना हुआ कुत्ता और वृषभ आकृति मिली है। ये देखो वृषभ आकृति वगैरह ये यहाँ पे आप देख भी पा रहे हो। ये यहाँ हड़प्पा से मिले हुए जो मिट्टी के बर्तन है वो, ये हड़प्पा का उत्खनन क्षेत्र है, ये कब्र का है और ये सारी आप चीजें आप हड़प्पा हड़प्पा क्या, ये जहां जहां हड़प्पा बोला है ना वहां पे आपको याद रखना कालीबंगा, ठीक है, कालीबंगा का है। मतलब हड़प्पा सभ्यता का, सभ्यता पूरी जो थी हड़प्पा युगीन सभ्यता, उसमें से कालीबंगा एक स्थल है, एक सभ्यता स्थल है। तो ये कालीबंगा के हैं, ठीक है, ये कालीबंगा के ही है सारे फोटो, तो ये सारे आपको ध्यान में रखने हैं। तो अब ये क्लास आपके पूरी हुई और कंटिन्यू रहेगी क्लास, कहीं कोई समस्या नहीं है, ठीक है। तो कैसी लगी बताना है और शेयर कर देना आपकी इच्छा हो तो, ठीक है। चलिए अपन मिलेंगे साथियों अब अगले वीडियो में, अगली क्लास में, तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।